हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज खेले गए आईसीसी 2020 वर्ल्ड कप के Group B के दसवें मैच में, जो कि Oman Vs Scotland के बीच में खेला गया। दोस्तों, ये मैच भी जो नाइन्थ मैच था आज के दिन का, वैसे ही एक तरफा मैच रहा। स्कॉटलैंड हर टाइम ओमान के ऊपर भारी रही और स्कॉटलैंड ने बड़ी ही आसानी से बैटिंग और बॉलिंग में अच्छा प्रदर्शन करते हुए इस मैच को जीत लिया। दोस्तों, आज के मैच को स्कॉटलैंड ने आठ विकेटों से जीत लिया। दोस्तों, आज के मैच में ओमान ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। ओमान की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में सिर्फ 122 रनों पर ऑल आउट हो गई, जो कि 2020 के लिहाज से काफ़ी कम स्कोर माना जाता है और दूसरी टीम की जीत लगभग निश्चित होती है और हुआ भी कुछ ऐसा ही। ओमान के इस स्कोर में आकिब इलियास ने 35 गेंदों पर शानदार सैंतीस रन बनाए और उनके साथ कैप्टन जिसान मकसूद ने 30 गेंदों पर 34 रन बनाए। स्कॉटलैंड की बॉलिंग की बात करते हैं तो स्कॉटलैंड की बॉलिंग काफ़ी अच्छी रही। स्कॉटलैंड की तरफ से डेवी ने 25 रन देकर सबसे ज़्यादा तीन विकेट लिए और लिसक ने 13 रन देकर दो विकेट लिए। इस प्रकार ओमान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में 122 रन बनाए और स्कॉटलैंड को जीत के लिए 123 रनों का टारगेट दिया। स्कॉटलैंड की टीम ने स्टार्टिंग से ही अपनी साफ मंशा जाहिर कर दी कि वो ये मैच बड़ी आसानी से जीतेंगे और हर हाल में जीतेंगे, और हुआ भी कुछ ऐसा ही। स्कॉटलैंड की अच्छी पार्टनरशिप रही, पहली दूसरी हर पार्टनरशिप अच्छी रही और स्कॉटलैंड की टीम ने सिर्फ 17 ओवर में केवल दो विकेट खोते हुए बड़ी आसानी से और बड़े प्यार से 123 रन बना लिए, जिसके अंदर कैप्टन ने शानदार पारी खेलते हुए कैल कोटजर ने 28 गेंदों पर ताबड़तोड़ और धुआंधार 41 रन बनाए और रिची बेरिंगटन ने 21 गेंदों पर 31 रनों का योगदान दिया। दोस्तों, ओमान की जैसे आज बैटिंग खराब थी, वैसे ही उनकी बॉलिंग भी आज कोई पैनी नहीं थी, कोई दम नहीं था उनकी बॉलिंग में। ओमान की तरफ से ख्वार अली ने 27 रन देकर एक विकेट लिया और फयाज भट्ट ने 26 रन देकर एक विकेट लिया, क्योंकि स्कॉटलैंड के केवल दो ही विकेट गिरे थे। इस प्रकार आईसीसी 2020 वर्ल्ड कप का Group B का दसवां मैच स्कॉटलैंड के नाम रहा और स्कॉटलैंड ने बड़ी आसानी से आठ विकेटों से इस मैच को जीत लिया और सुपर ट्वेल्व में अपनी जगह भी उन्होंने निश्चित कर ली। दोस्तों दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि आने वाले मैचेस में जो बड़े मैचेस होंगे उसमें स्कॉटलैंड कोई उलटफेर कर सकती है? जो भी आप लोगों की राय हो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप लोग स्कॉटलैंड के फैन हैं तो वीडियो को मैक्सिमम से मैक्सिमम लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह से शेयर करें। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में आज के मैच का मैच ऑफ द हीरो कौन रहा दोनों टीमों में से, आप हमें कमेंट सेशन में लिख के बताएं। और इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।